मौसम चाहे कैसा भी हो, बाज़ार की चटपटी चटकारेदार चाट खाना तो हम सभी को बहुत पसंद होता है। तो आज हम बनाएँगे घर पर एकदम बाज़ार जैसी उतनी ही टेस्टी रगड़ा चाट की रेसिपी, जो खाने में बहुत बहुत टेस्टी होती है। तो आज की रगड़ा चाट की रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे सफ़ेद मटर। तो मैंने दो कप मटर को पूरी रात के लिए पानी में सोख कर लिया ताकि अच्छे से फूल जाए। जितने अच्छे से फूलेंगे, पकने में टाइम कम लगेगा। अब गैस पर रखेंगे, कुकर इसमें ऐड कर देंगे ये सारी सोख की हुई मटर को। और रगड़ा चाट अधूरा है बिना आलू के तो मैंने यहाँ पे लिए हैं छः मीडियम साइज़ के छिले हुए आलू। कच्चे आलू को छील के धो लिया, डाल देंगे, साथ में ऐड कर देंगे एक चौथाई हल्दी पाउडर और साथ में ऐड कर देंगे छोटी आधी चम्मच नमक का। इससे जो मटर है जल्दी पक जाएगा, टाइम नहीं लगता है। अब मटर को अच्छे से उबालने के लिए इसमें ऐड कर देंगे हम लगभग तीन ग्लास पानी। पानी हम इतना डालेंगे फ्रेंड कि जो मटर है, आलू है, पानी में डूब जाए। ये देखिए, अच्छे से डूब गए हैं। गैस को ऑन कर देंगे और चार से पाँच सीटी में जो आलू है, मटर है, गल जाएगा, फिर चेक कर लेंगे। तो कवर कर देते हैं और जब प्रेशर निकल जाएगा उसके बाद ही चेक करके खोलेंगे। और यहाँ पे चार पाँच सीटी आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था, प्रेशर निकल गया, आप चेक कर लेंगे। और ये देखिए जो मटर है, आलू है, अच्छे से गल गया है, लेकिन चेक कर लेंगे। और ये देखिए आलू जो है अच्छे से पक गया है, कच्चापन नहीं है, एकदम परफेक्ट। अब साथ में मटर को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे जो मटर है अच्छे से पक गई है। रगड़ा चाट में मटर को ओवर कुक नहीं करते हैं, इतना पकाएँगे कि मटर अच्छे से गल जाए। तो आलू गल गए, मटर गल गए हैं, तो आलू को अलग कर लेंगे। इसको हमारे तरीके से यूज़ करेंगे तो आलू को मैं निकाल लूँगी, इसीलिए मैंने आलू को कट नहीं किया था। तो ये देखिए आलू अलग कर लिए हैं और ये देखिए जो मटर है अच्छे से पक गया है, इसको भी निकाल लेंगे हम बाउल के अंदर। अब गैस पे रखेंगे कढ़ाई, इसमें ऐड कर देंगे हम दो चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे, फिर इसमें ऐड कर देंगे हम तड़के के लिए आधी चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाल देंगे, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च, सबको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तड़का फ्राई हो गया है, अब इसमें ऐड कर देंगे हम दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। और प्याज को हमें हल्का सा फ्राई करना है, हम सब्जी नहीं बना रहे, चाट बना रहे हैं, तो प्याज को इतना फ्राई करेंगे कि जो प्याज है हल्की गुलाबी सी हो जाए, लेकिन जो क्रंच होता है ना प्याज का वो बना रहे। तो ये देखिए प्याज को मैंने बस हल्का हल्का फ्राई किया है, पिंकिश से हो गए हैं। तो यहाँ पे जो प्याज है फ्राई हो गई है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम टमाटर। तो मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक बारीक चॉप कर लिया है, अच्छे से मिला देंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि हम टमाटर को ओवर कुक नहीं करेंगे, बस हल्का सा मिला देंगे। जब टमाटर हमारे हल्के से नरम हो जाएंगे, इस तरह से हल्के सॉफ्ट हो जाएंगे, फिर इसमें ऐड करेंगे हम चाट को टेस्टी बनाने के लिए कुछ सूखे मसाले। तो पहले इसमें ऐड कर देंगे हम आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है चना मसाला, अगर आपके पास ये ना हो सब्जी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक चौथाई हल्दी पाउडर, रगड़ा चाट में हल्दी पाउडर बहुत पड़ता है तो इसलिए मैंने दो बार डाल दिया है। आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और साथ में ऐड कर देंगे हम आधी चम्मच नमक। नमक हमने पहले भी ऐड किया तो नमक इस टाइम पे कम ऐड करेंगे।
और चाट के मसाले में सुपर टैंगी फ्लेवर लाने के लिए इसमें ऐड कर देंगे हम आधी चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच अमचूर पाउडर। अच्छे से भून लेंगे मसालों को। बहुत ही टेस्टी मसाला बनता है, ज़रूर ट्राई करिए इस तरह से। और ये देखिए मैंने मसालों को काफ़ी अच्छे से भून लिया है, मसालों ने तेल छोड़ दिया है। मसाला भूनने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम उबले हुए आलू। तो आलू को मैंने हाथों से मैश कर दिया है, इसको ऐड कर देंगे मसालों में। मसालों के साथ आलू को हम अच्छे से भून लेते हैं एक दो मिनट के लिए, ताकि मसालों का जो फ्लेवर है आलू के अंदर आ जाए। और ये देखिए क्या मस्त हमारे आलू मसाला बनके तैयार हुए हैं, एकदम परफेक्ट। आलू को भूनने के बाद में इसमें ऐड कर देंगे हमारे उबली हुई मटर को, अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही सिंपल चाट की रेसिपी है, लेकिन सही तरीके से बनाएंगे इतना अच्छा टेस्ट आएगा कि आप बाज़ार की चाट को भी साइड में कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मटर को मैंने मिला दिया मसालों के साथ में। अब रगड़ा चाट को हमें पकाना है लगभग चार से पाँच मिनट के लिए, तो इसमें ऐड कर देंगे हम लगभग आधे से एक गिलास पानी। तो मेरे पास रखा था मटर वाला पानी, मैंने डाल दिया है। अगर आपके पास ना हो तो आप सिंपल पानी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे पानी के साथ में, हल्का पतला करके चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, ताकि सारे जो मसालों का फ्लेवर है रगड़ा चाट में अच्छे से आ जाए। और ये देखिए चार से पाँच मिनट पकाने के बाद में क्या रंगत आई हमारी चाट की, ये देखिए अब मस्त लग रहा है। अब गैस को बंद करने से पहले इसमें ऐड कर देंगे हम आधी चम्मच गरम मसाला और ढेर सारा हरा धनिया। इसके बिना चाट अधूरी सी लगती है खाने में। अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे हमारी रगड़ा चाट तो बनके तैयार हो गई है। आप चाहे इसको ऐसे एंजॉय कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम बना रहे हैं ठेले जैसी, तो इसको डेकोरेट करना तो बनता ही है। तो इसको सर्व कर लेते हैं बाउल के अंदर। और यहाँ पे आता है बहुत ही फन पार्ट चाट को डेकोरेट करने का, जो कि सबसे बेस्ट पार्ट होता है। सबसे पहले इसमें ऐड कर देंगे हम क्रंच के लिए चिप्स। चाट में क्रंच होता है, खाने बहुत बहुत टेस्टी लगता है। खट्टी मीठी इमली सोट की चटनी, अगर आपको चटनी की रेसिपी चाहिए मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगी। और साथ में जाएगी चटपटी चटकारेदार हरी धनिया पुदीने चटनी। ऊपर डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। चाट को एक्स्ट्रा तीखा करने के लिए इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। चाट तीखा ना हो खाने में मज़ा नहीं आता है बिल्कुल भी। अब इसमें ऐड कर देंगे हम फिटी हुई दही। दही डालना ऑप्शनल है। आप बाज़ार की चाट को कहें बाय बाय, घर में बनाइए बहुत ही स्वादिष्ट हेल्दी रगड़ा चाट। खुद भी खाइए, फैमिली खिलाइए। कैसी लगी चाट की रेसिपी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज की वीडियो बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो करिएगा ही, शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ख़ास बात यह है कि आप मेरी वीडियो कहाँ देख रहे हैं, आपके सिटी का नाम क्या है, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसी और भी अमेजिंग रेसिपी के साथ में। अभी के लिए thank you, take care and bye bye. आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.